Assalamualaikum students, how are you all? Hope you are in good health and in good mode. Today we are going to study chapter number 9 of E.V.S. Book of Class 4th and the name of the chapter is A Visit to Jammu and Kashmir. तो प्यारी बच्चों जो आप Jammu and Kashmir का ये मैप देख रहे हैं, यहाँ पे यहाँ आप देख सकते हैं, तो इसमें जो लिखा है Jammu Kashmir और बाकी अलागों का भी लिखा है, जैसे जमो कश्मीर एक सिटेट था अब एक यूटी है तो जमो कश्मीर को मतलब वहां विजिट करना ये कौन विजिट करता है क्यों विजिट करता है हम इस चप्टर में अच्छे से ये सिटोरी बढ़ेंगे और आई होब कि आपको भी बहुत मज़ा आएगा किमकि ये एक म मशूर है तो इस तरह मतलब जब ये चप्टर हम पढ़ेंगे तो आप सबको लगेगा कि जैसे जमो कश्मीर आफ विजिट खुद कर रहे हैं खुद गूम रहे हैं ठीक है मैं चूँ तो लैट उस बिगिन तो पैरे बच्चों एविजिट टु जमो एंड कश्मीर स्टेट हाँ प्लीजिंग इस टु हीर दीज वर्ड्स तो ये भी वही बात बोल रहे हैं जो मैंने आपको पताई कि मतलब कश्मीर जाना हर एक इनसान मतलब हर किसी का खौफ होता है कि कश्मीर है यह इतना खुब सूरू है जब यह मतलब वर्ड्स हम सुनते कि जमो कश्मीर जाना ह तो नो डूट हमारे लिए इतना एकसाईटिंग नहीं है हमें खुर भी अपना जमो कश्मीर बहुत प्यारा है बैचो लेगन फिर भी कि छया सकते हैं फिर आप जा दूसरे स्च्टेट्स में जाते हैं तो वैसे ही जुम आजब पूरा जमो कश्मीर नहीं कि इसलिए हम आज दियान से पड़ेंगे कि जम्मू कश्मीर कैसा है वे स्टार्ट आव जर्णी फ्राम दर जमू रिजन आप शोटी चोटी चोटी बस में पीपल जमू आर काल दोगराज दे स्पीक दोगरी लैंविज इस पीपल नून फार दियर ब्रेवरी जमू इस पीपल दोगराज बोला जाता है कि वो डोगरी लैंविज बोलते हैं तो यह अपनी बहाधुरी क्रीए डोगरा जो लोग है डोगरालो बहाधुरी क्रीए बहुत मश्यूर है और जमू इंपोर्टेंट इस सिटी है इस रिजिन की क्योंकि यह पैंक और तवी का जो कना रहा है वहां पर आबाद है और यह विंटर कैपिटल भी है जमू कश्मीर की सरेनगर पी और कैपिल है लेकिन समर कैपिल है और रिवेंडर कैप्टल मोजा यहां पर बहुत ही खूपूरोट मंदर है मांसर लेक इस सिटेश्ट इन देश्टेशन इसे इन तो हैं तो यहां पे जो जम्मू है यहां पे बहुत सारी खुबसुरत मंदर है मांसर लेक है एक लेक है उसको बोलते हैं मांसर लेक और केव एक गुफा है एक गार है किनका शरीम माता विश्नो देवी का और वो त्रिकूटा हिलस में है वो थोड़ा पहाड़ी में है it is an important holy place for Hindu और ये Hindu religion वालों के लिए बहुत ही खास जगह है मुतबरक जगह है the famous tourist spot is that is Kud, Batut, Sansar, Patnita, Badarwa and Kishtwar are also here in this region तो ये बो रहे हैं और भी Hindu के लिए और भी जगह हैं और कुछ मशूर जगह हैं Kud, Batut, Sansar, Patnita, Badarwa and Kishtwar ही से है ठीक है, बच्चो, दीवाली, एद, होली, एंड, गुर्पुराव are the main festivals of Jumoo region तो जमू के लोग जो है, दीवाली भी मनाते हैं जो वहां के हिंदू है, एद भी मनाते हैं वहां की जो मुस्लिम हैं, होली भी मनाते हैं गुर्पुराव भी मनाते हैं वहां सिक्स भी है, वहां सब religion के लोग है, on both sides of the road you find so many different kinds of trees और जब हम चलते हैं कश्मीर के तरफ तो जो रस्ता है, इसके दूनों तरफ trees बहुत सारे दारखत लागी है और अलाग यूज किसी थिक forest is a narrow mountain road, these roads have been built by cutting the mountain और अब बच्चो, आप जब जो मुसी सन्नागर जाओगे तो आप कश्मीर की तरफ जाओगे तो वहां आप देखोगे जो यह roads है, बहुत ही खूबसूरत है साइडस में जंगल जैसे हैं क्योंकि यह पहाड़ों को काट कर बनाए गए है तो वहां पे एक mountain and on the other side is deep river एक साइड मॉर्डेन है, दूसरे साइड डी अपरियर है उसको बोलता है चनाब तो क्या आप में सुना है वहां का चनाब है मतलब वहां के शूर जो वहां से जब पानी फ्लो होता है इट फ्लोस थ्रॉज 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 फ्लोस वैली से यह गुजरता है तो बच्चो यह जो चनाब वैली है तो वहां पे जो यह रिवर एक दिरियाव चलता है यह जो तेज तेज मतलब जैसे दोड़ रहा है तो इसे हमें यह मतलब लगता है जैसे हम से कह रहा है कि आप देखो पहड़ों के बीच मैंने अपना रस्ता कैसे बनाया तो इसने कैसे रस्ता बनाया इस तरह आप लोग भी अपना मन बना लो तो कुछ भी हो सकता है थैंक यू